हेलो फ्रेंड्स, मिसन एर फोर्स यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में हम एस्पोर्ट से जुरे हुए कुछ महत्पुन प्रशनों का अध्यन करेंगे जो एर फोर्स वाई ग्रूप के एकजाम में पूछे जाते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि एर फोर्स एक्स वाई ग्रूप की परिक्षाएं 13 सितंबर से शुरू होने वाली है तो इस हिसाब से यह जो टॉपिक है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसलिए वीडियो को लाश्ट तक देखे ता चैनल को सब्सक्राइब अवस्य करें अब हम अपने वीडियो की और बढ़ते हैं तो जैसा कि यहां देख रहे हैं कि हम यहां पे एस्पोर्ट से रिलेटेड कुछ महत्पुन कोश्चनों को देखेंगे जिसमें पहला कोश्चन है वीम लंडन 2018 वीम लंडन 2018 एक बहुत ही फेमस टैनिस टूनामेंट है जो हर एक यह परतेक साल खेला जाता है इस बार 2018 में वीम लंडन का जो विजेता है एकल पुरूस विजेता नुवाक जोकोविच जो सर्बिया से है ता एकल महिला विजेता एंजलिक करबर है जो जर्मनी से है उसके बाद दूसरा नुबर कोशन आता है फीफा वर्ल्ड कप 2018 फीफा वर्ल्ड कप 2018 रूस में हुआ था जिसके बिजेता फ्रांस है उसने फाइनल में क्रोयेसिया को हराय था फ्रांस ने ये खिताब 20 साल बाद जीता है और फीफा बिस्वी कप 2018 में गोल्डन बूट का आनीवानी हस्ती है क्योंकि उन्होंने आई एफ वर्ल्ड अंडर 20 एटलेक्स चैंपियंशिप में स्वर्ण पदक जीता है 400 मीटर की रेस में और अभी अभी वह एसेन गेम्स में भी तीन पदक जीत चुकी है दीपा कर्माकर दीपा कर्माकर भारत की जिमनास्टिक प्लेय 2018 का बिजेता चेनेश सुपर्ण किंग है जिस जिन्होंने फाइनल में संराजर्स हैदराबाद को हडाया था कॉमन वेल्थ गेम्स 2018 कॉमन वेल्थ गेम्स 2018 इस बार भारत को कॉन वेल्थ गेम्स 2018 में तीसरा अस्थान मिला है बाहत ने 26 स्वर्ण पदक जीते थे यहां पे पहला अस्थान अस्ट्रेलिया को मिला था जिसने 20 स्वर्ण पतक जीता और दूसरा अस्थान इंगलेंड को मिला था जिसने 45 स्वर्ण पतक जीता कॉन्वेल्थ गेमस 2022 की अध्युएंग इंगलेंड को दी गई है यहां भान को दूसरा अस्थान जहां भारत ने 38sterण पदग जिता था फिलाल इस वीडियो में इतना ही आगे और भी लेटेस्ट वीडियो से अफडेट होने के लिवए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तब आया को जरूर द्वायें थैंके यू झाल झाल